Hey guys welcome to Success Dilip मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। गुड न्यूज़ है आप सभी कैंडिडेट के लिए जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि रेलवे की जॉब आप पाना चाहते हैं, जैसे कि RRB ALP Technician या फिर junior engineer and group D तो तैयार हो जाइए एक और बड़ी भर्ती के लिए, जहां पर बम्पर वैकेंसीज होगी और उसमें जॉब वैकेंसी जो Post होगी होगी ALP की, यानी कि लोको पायलट की, टेक्नीशियन की, junior engineer and group D की। सो गाइस, ये खुशखबरी उन सारे स्टूडेंट के लिए मज़ा देने वाली है जो कि अभी RRB ALP Technician और JE की तैयारी कर रहे हैं। आपको पता है अभी कुछ ही दिनों के बाद ALP Technician और JE का एग्जाम्स होने वाला है। देखिए, जितनी Post है उतनी ही कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। इस बार भी जितने फॉर्म भरे गए हैं उतने का तो सिलेक्शन होगा नहीं, लेकिन ये गुड न्यूज़ है उन सारे कैंडिडेट के लिए अगर बाय चांस आपका सिलेक्शन नहीं होता है, मेरी उम्मीद है कि होपफुली आपका इस बार सिलेक्शन हो, लेकिन फिर भी अगर आप इस बार सिलेक्शन नहीं होता है तो आपके पास एक और मौका मिलेगी। जनवरी में जस्ट ही आपकी वैकेंसी जो है 2025 की रिलीज होने वाली है, वो भी कम नहीं बम्पर वैकेंसीज होगी। उम्मीद पचास हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसीज आने वाली है, जिसमें RRB ALP Technician, JE, NTPC, group D and various ministerial categories की होगी। तो बहुत बड़ी खुशखबरी है। अपनी तैयारी हमेशा जारी रखो, आपकी गाड़ी हमेशा तेज चलनी चाहिए। जिस दिन स्लो हो गया आपका गाड़ी, समझ लो आपकी गाड़ी वहीं रुक जाएगी, क्योंकि आ, रेलवे वैकेंसीज तो हर साल निकलेगी, तो हर साल अगर निकलेगी तो उतनी बड़ी संख्या में नहीं निकलेगी जितनी निकलती थी, और अगर उतनी बड़ी संख्या में नहीं निकलेगी लेकिन भरने वाले जो एप्लीकेंट है, जो फॉर्म भरने वाले, वो तो हमेशा हर साल डेढ़ गुनी स्पीड से तेज़ी से बढ़ रहे हैं। तो आपको तैयारी हमेशा अच्छे लेवल पे करनी चाहिए। अगर मान लीजिए अब उसमें से एक भी Post निकले डेढ़ लाख में, तो उसमें Post आपका सिलेक्शन हो। तो ऐसी तैयारी हमेशा जारी रखो, तभी आपको जॉब्स मिलेगी। खैर चलिए चलते हैं नोटिफिकेशंस की ओर, जिसकी ये खुशखबरी आपको देने वाला हूँ। तो गाइस ये आर्टिकल है और जो दैनिक भास्कर के आज के संस्करण पटना के डेट में पब्लिश की गई है, 27 अक्टूबर 2024, यानी आज की न्यूज़ है। भास्कर ब्रेकिंग न्यूज़, युवाओं के लिए बड़ी खुशखबरी, अगले वर्ष रेलवे में पचास हजार पदों पर बहाली होगी, भर्ती कैलेंडर जल्द ही जारी। अब चलिए थोड़ा सा आर्टिकल को स्पीड में थोड़ी सी देखते हैं। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए नया साल खुशखबरी लेकर आएगा। रेलवे की ओर से अगले साल करीब पचास हजार पदों पर बहाली की जाएगी। इसके लिए जल्द ही रेलवे बोर्ड की ओर भर्ती कैलेंडर जारी होगा, यानी कि ऑफिशियल भर्ती कैलेंडर रेलवे जल्द ही जारी करने वाली है। इसमें नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी कि एनटीपीसी टेक्नीशियन, जो कि टेक्नीशियन में अब आईटीआई शामिल है और डिप्लोमा भी शामिल है बीटेक वाले, जूनियर इंजीनियर लेवल वन यानी कि ग्रुप डी पद शामिल है। ग्रुप डी के लिए करीब पंद्रह हज़ार, एनटीपीसी के लिए करीब दस हज़ार, टेक्नीशियन व जूनियर इंजीनियर के करीब पाँच पाँच हज़ार रिक्त पद जो है नई भर्ती आएगी।
बारहवीं परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी एनटीपीसी व ग्रुप डी के लिए अन्य होने वाली अभ्यर्थी नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। रेलवे बोर्ड ने भर्ती बोर्डों पर रिक्त पदों की रिपोर्ट की मांग की है। एक चीज़ इन्होंने गलत लिखी है यहाँ पे कि बारहवीं परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए होने वाली नियुक्ति परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। Group D only ITI student का है और आईटीआई स्टूडेंट का ही रहेगा, ना ही इसमें कोई टेंथ पास वाला अप्लाई कर सकता है, ना ही ट्वेल्थ पास वाला अप्लाई कर सकता है। और हमेशा इस कार्य के लिए हम आईटीआई के साथ ही खड़ा हैं। आईटीआई वालों कभी झुकना नहीं, चाहे जो हो जाए, जिस भी प्रकार का प्रोटेस्ट करना पड़े। एक और वीडियो है आप सभी कैंडिडेट के लिए टेक्निकल सिलेबस को लेकर, तो एक घंटे के बाद जस्ट वो वीडियो ज़रूर देखना। आप सभी आईटीआई स्टूडेंट के लिए चेंजिंग वीडियो होगा, लाइफ चेंजिंग। तो आर्टिकल कितनों आ जाए चला जाए, पर बारहवीं या टेंथ पास वाले ग्रुप डी के लिए भर्ती के लिए एलिजिबल हो ही नहीं पाएंगे। इस लेवल का तैयारी आपको करना है आईटीआई स्टूडेंट। होने वाली नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होंगे, हो सकते हैं। रेलवे बोर्ड ने भर्ती बोर्डों के रिक्त पदों की रिपोर्ट की मांग की है। इसके बाद रेलवे भर्ती बोर्ड मुजफ्फरपुर के अलावा देश के अन्य भर्ती बोर्डों ने तैयारी शुरू कर दी है। इसके अलावा जो सोनपुर व समस्तीपुर रेल मंडल से रिक्त पदों की जानकारी ली जा रही है। पूर्व की तरह सभी परीक्षाएं ऑनलाइन होगी। हर दो तीन दिन माह पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी होगा, यानी कि हर दो तीन माह पर, यानी कि महीने के अंतराल में एप्लीकेशन जो रिक्रूटमेंट निकलेगी, जैसे कि इस साल निकली। प्रत्येक चरण की परीक्षा के लिए किसी एक भर्ती बोर्ड को नोडल बोर्ड बनाया जाएगा, यानी हमेशा बनता है। फिलहाल रेलवे में पैंतालीस हज़ार सात सौ आठ पदों पर नियुक्ति चल रही है। जो भी न्यू रिक्रूटमेंट आई है ना उसके ऊपर, जो RRB ALP/Technician हो गया और एनटीपीसी एंड JE, इसके बाद है पर नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही है। इसके अलावा रेलवे भर्ती बोर्डों की ओर से परीक्षा केंद्रों का चयन किया जा रहा है। टाटा कंसल्टिंग परीक्षा संचालित करेगी, हमेशा के लिए टीसीएस ही कर पाएगी, क्योंकि इतने बड़ा एग्जाम सदर कोई डिपार्टमेंट कर ही नहीं सकता है एजेंसी, ओनली टीसीएस। सहायक लोको पायलट ALP के लिए अठारह हज़ार सात सौ निन्यानवे Post है। इसमें आरआरबी मुजफ्फरपुर और पटना अधीन अड़तीस अड़तीस Post है। वहीं आरपीएफ एसआई के लिए चार हज़ार छः सौ साठ Post है। इसमें मुजफ्फरपुर के कुल दो समेत दो सौ इक्कीस Post है। इसमें अलावा टेक्नीशियन चौदह हज़ार दो सौ अंठानवे पदों के आरआरबी मुजफ्फरपुर में एक सौ तेरह, सात हज़ार नौ सौ इक्यावन पदों में मुजफ्फरपुर बोर्ड के अधीन ग्यारह व पटना के अधीन दो सौ सैंतालीस Post पर बहाली होनी है। परीक्षा केंद्र फाइनल होते अभ्यर्थियों को प्रवेश पत्र भेजा जाएगा। और आपको पता है कि जस्ट ही अभी RRB ALP का, टेक्नीशियन का और JE का जस्ट ही एग्जाम्स होने वाला है। सो गाइस, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि पहली बार देख लो, अभी जैसे आपका एग्जाम्स होगा RRB ALP/Technician में, अगर उसमें बच्चे सफल नहीं होते हैं तो वो अफसोस नहीं आएगा कि पाँच साल के बाद आप भर्ती आएगी, यार मेरा लाइफ क्या से। होपफुली पाँच साल में स्टूडेंट की लाइफ पूरी तरीके से बदल जाती है। मैं खुद का एग्जाम्पल देता हूँ, जब मैं आईटीआई पास आउट किया था उस समय मैं ALP का प्रिपरेशन या फिर टेक्नीशियन की तैयारी कर रहा था। उस समय कोविड आके सब कुछ ख़त्म कर दिया, उसके बाद मैं इस लाइन में आया, उसके बाद ये ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो भी आईटीआई पास आउट कैंडिडेट है, सोचो जब मेरी लाइफ चेंज हो सकती है तो हर एक स्टूडेंट जब मान लो एक बार नहीं निकला उनका एग्ज़ाम, पाँच साल के बाद भर्ती आती है, पाँच साल के अंतराल में एक गरीब स्टूडेंट को सब कुछ झेलना पड़ता है। उनकी हर चीज़ फाइनेंशियल कंडीशन हो गया, शादी विवाह हो गया घर में, इतना चीज़ें बदल जाती है। उसके बाद जॉब मायने ही नहीं रखता है कि वैकेंसी निकले। हाँ भरते ज़रूर है, लेकिन सिर्फ काउंट करने के लिए वो अच्छी लेवल का तैयारी नहीं हो पाता है। तो वो चीज़ें अब आपको अफसोस नहीं देगी कि हर साल वैकेंसीज निकलेगी। ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। अपनी तैयारी जो लगातार स्पीड से चलते चलती रह रही और चलने रहने चाहिए जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता। कुछ दिन पहले जो रेलवे बोर्ड की ये ऑफिशियल आपकी आई थी कैलेंडर के रूप में, ये सर्कुलर है कैलेंडर कि किसमें कब वैकेंसीज निकाली जाएगी। जैसे कि आपका जनवरी में 2025 में यहाँ पर लोको पायलट की वैकेंसी आ जाएगी। अभी अक्टूबर मान लो ख़त्म हो गया और नवंबर दिसंबर में आपका दो महीना ही टाइम है, फिर से जनवरी में वैकेंसी आ जाएगी। आप ALP का फॉर्म भरो तो डिप्रेशन लेने की टेंशन नहीं है। टेक्नीशियन की मार्च में वैकेंसीज निकलेगी। एनटीपीसी की नॉन ग्रेजुएट एंड ग्रेजुएट के लिए जून 2025 में वैकेंसीज होगी। फिर आपकी यहाँ पर सितंबर वन में लेवल वन की वैकेंसीज होगी एंड मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड यानी ग्रुप डी की वैकेंसी सितंबर 2025 में निकलेगी। इस बार लेट है, JE की भी होगी, टेंशन ना लें। जून 2025 के अंतराल में यानी कि मई जून में आपकी JE की वैकेंसीज एंड पैरामेडिकल सबकी निकलने वाली है। ये ऑफिशियल डेटा है जो कि रेलवे के द्वारा ऑफिशियल आपकी पोस्ट वाइज डिक्लेयर कर दी जाएगी, कब हम एग्जाम लेंगे, कब चीज़ें होगी, वो एक कैलेंडर ऑफिशियल आने वाली है। तो खुशियाँ मनाओ, टेंशन लेने की बात नहीं है, हर फेस्टिवल एंजॉय करो, बट तैयारी के साथ आपकी अच्छी लेवल की तैयारी चलनी चाहिए। सर पर एग्जाम से लोको पायलट का भी, टेक्नीशियन का भी, JE का भी, जिसने जिसका फॉर्म भरा है, मे बी होपफुली मेरी तरफ से ये उम्मीद है, बेस्ट ऑफ लक है, ऑल द बेस्ट है कि आपका एग्जाम इस बार निकल जाए। अगर ना भी निकले तो टेंशन लेने की बात नहीं है, 2025 में अपकमिंग वैकेंसी पचास हज़ार से भी ज़्यादा होने वाली है। ओके गाइस, तो कैसी लगी गुड न्यूज़ ज़रूर बताएं। वीडियो इस पर लगी हो so please like share and subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।